हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संजीव और आप देख रहे हैं all exam test series channel. तो दोस्तों, आपने आजकल ये अफवाहें देखी होंगी कि अब ई पास की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर हमें कहीं भी जाना है घूमने के लिए तो हम बिना ई पास के कहीं भी ट्रेवल कर सकते हैं। क्या यह बात सच है या फिर गलत है, या फिर ऐसे ही अफवाहें सोशल मीडिया के द्वारा उड़ाई जा रही हैं? आपने कई चैनल पर भी सुना होगा कि अब ई पास की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर हम उत्तराखंड से यूपी या फिर यूपी से उत्तराखंड या फिर उत्तराखंड से एनसीआर कहीं भी हम जाना चाहते हैं तो बिना ई पास के हम जा सकते हैं। क्या यह पॉसिबल हो चुका है? अगर हो चुका है तो हमारे पास ये जानकारी क्यों नहीं है? इसके बारे में मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, जिससे कि आप मिसगाइड ना हो। अगर आप मिसगाइड हो जाते हैं तो इसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। तो आइए दोस्तों, इसके बारे में जानकारी लेते हैं। तो इसलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ स्पष्ट रूप से कि अभी तक जो ई पास आपका अप्रूवल हो रहा था वो अभी भी अप्रूवल हो रहा है। ऐसा नहीं है कि अब आपको बिना ई पास के कहीं भी आप जा सकते हैं। इसका भी मैं आपको प्रूफ दूंगा कि आप बिना ई पास के जा सकते हैं या नहीं जा सकते हैं। जैसे आपने सोशल मीडिया पर यह खबरें सुनी है कि आप बिना ई पास के कहीं भी ट्रेवल कर सकते हैं, तो ये गलत है। अभी भी आपको ये smart city dehradun की जो साइट है, ओरिजिनल वेबसाइट, उस पर अपना रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। आप किस पर्पज़ के लिए जा रहे हैं, या सपोज करो आप कहीं भी घूमने जाते हैं तो ऐसा तो नहीं हम घूमने ही जाएंगे हमेशा, कोई ना कोई हमारा पर्पज़ भी होता। जैसे हम पेपर देने जा रहे हैं या फिर कोई इंटरव्यू वगैरह या फिर किसी रिलेशनशिप में कोई मैरिज पार्टी में किया जा रहे हैं, तो उसके लिए यहाँ पर देखो कैटेगरी भी और सब कैटेगरी भी अवेलेबल हैं अभी तक। तो मैं यहाँ पर आपको एक बार इन्फॉर्मेशन दिखा देता हूँ, इसकी कंप्लीट नॉलेज आपको हो जाएगी। इससे आपको पता चलेगा कि अभी ई पास की ज़रूरत है या नहीं है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखिए, यात्रा प्रारंभ करने की जो तिथि है यहाँ से वो आप यहाँ पर चॉइस करेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे आज ये तीन अक्टूबर को, ये देखिए दो अक्टूबर और तीन अक्टूबर, ये आप देख रहे हैं येलो कलर और ब्लू कलर। अब यहाँ पर देखिए ग्यारह अक्टूबर तक आपकी जो सीटें हैं अवेलेबल हैं। क्या आप ग्यारह तारीख तक का, सॉरी ग्यारह डेट तक का अपना पास अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा कि आपको अपनी सुविधा अनुसार अगर आप किसी भी डेट को जाना चाह सकते हैं तो एक डेट यहाँ पर चॉइस करनी पड़ेगी आपको और उसका ही आप ई पास अप्रूवल करेंगे, सॉरी रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन होने के बाद में आपका ई पास अप्रूवल हो जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको एक छूट बहुत बड़ी मिली हुई है कि आपको अगर ई पास अप्रूवल नहीं होता है आपका तो आप फिर भी जा सकते हैं। वो कैसे, जब आप कहीं स्टॉप पर जाते हैं, जैसे आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया तो, तो आप जाने जाने हैं, रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, जल्दी जल्दी में आप कहीं जा रहे हैं तो क्या करेंगे, जैसा आज हमें जाना, सुबह के टाइम ही जाना है अभी हमें, सपोज करो आज क्या टाइम हो रहा है, ये मान लो आठ बज रहे हैं और आपको अभी निकलना है, नौ बजे तक अपने बस स्टॉप पर पहुंचना है और आप लेट ना होए, रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपके दस पंद्रह मिनट तो चले जाएंगे, या फिर किसी साइबर कैफे पर जाएंगे तो आधा घंटा लग जाएगा। तो इसलिए आप जैसे ही बस स्टैंड पर पहुँचेंगे तो वहाँ पर आपको इसकी सुविधा मिल जाएगी कि आप अपना रजिस्ट्रेशन करा दीजिए। ये बताइए, जब वहाँ पर बस स्टॉप पर जाके आप रजिस्ट्रेशन कराएंगे तो pass hand to hand approval हो जाएगा? नहीं होएगा ना, आपका ओनली रजिस्ट्रेशन होएगा। तो ये बहुत बड़ा फ़ायदा है इससे कि आप रजिस्ट्रेशन करके यात्रा कर सकते हैं, जिससे कि आपको कोई असुविधा ना हो। रजिस्ट्रेशन का मतलब ये होता है कि आप कहीं भी जाएंगे तो सरकार का कोई सा व्यक्ति अगर आपसे संपर्क साधना चाहता है तो जो आपने ई पास में अपने जानकारी दी है, व्यक्तिगत जानकारी, उससे ही आपसे संपर्क साधा जाएगा। तो इसलिए ई पास अभी भी ज़रूरी है क्योंकि ये व्यक्ति को ट्रेस कर सकते हैं इस चीज़ से। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे रजिस्ट्रेशन सब कैटेगरी में भी फैमिली और रिलेटिव मीट दोनों है। और यहाँ पर देखिए मोड ऑफ व्हीकल वाला यात्रा का जो माध्यम है वो भी सभी माध्यम यहाँ पर अभी तक अवेलेबल हैं। तो आप ये नहीं कह सकते अब ई पास की कोई ज़रूरत नहीं है। दोस्तों बिना रजिस्ट्रेशन किए आप कहीं ना जाएं, नहीं तो इसकी जो गलती है, लापरवाही है, वो आपको भुगतनी पड़ जाएगी। तो मेरा तो भाई यही कहना है कि आप रजिस्ट्रेशन करें और उसके बाद भी आप कहीं घूमने जाएं, नहीं तो आपकी मर्जी जैसा करना चाहते हैं। मैंने आपको बता दिया है, जो अफवाहें चल रही थी वो उनसे आप बचें, अगर नहीं बचते हैं तो आप आपकी जिम्मेदारी अपना आप होगी, क्या चाहते हैं आप क्या नहीं चाहते हैं। अगर दोस्तों मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you watching this channel.